Earning money is a prayer, मालो दौलत कमाना एक इबादत है। तीन हदीस हदीस शरीफ की बुनियाद पे हम ऐसा कह सकते हैं कि मालो दौलत कमाना एक इबादत है। वो तीनों हदीस शरीफ इस तरह है कि हज़रत काब बिन अजरा ऐसा कहते हैं कि एक बार हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में खड़े हुए थे और एक नौजवान पास से बहुत तेज़ी से गुज़रा। वो अपने कारोबार के अंदर बहुत इंटरेस्ट लेता था और बहुत एक्टिव था। तो दूसरे जो सहाबा कराम थे उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा कहा कि अगर ये नौजवान इतनी मेहनत अगर दीन के काम में करता तो कितना अच्छा होता। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर ये नौजवान अपने छोटे बच्चों के लिए कमाता है तो इसकी ये जो कोशिश है कारोबार की, ये भी इबादत में गिनी जाएगी। ये नौजवान अगर अपने बूढ़े माँ बाप की की देखभाल के लिए कमाता है तो उसकी ये ये कोशिश भी, कारोबार की ये कोशिश भी इबादत में गिनी जाएगी। और अगर ये नौजवान इसलिए कमाता है, इसलिए ज़्यादा कोशिश करता है कि उसको किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना पड़े, वो खुद कफील रहे, अपना खर्चा खुद चलाए, तो तभी भी ये खुद के लिए अगर कमाता है तभी भी इसकी एक जो कोशिश है इबादत में गिनी जाएगी। हाँ, अगर ये इसलिए मालो दौलत कमाता है कि दूसरों से बरतरी बढ़ जाए, दूसरों के ऊपर दूसरों को दिखावा करे या अपनी सुपीरियरिटी ज़ाहिर करे, तो उसका ये जो अमल है ये शैतान के राह में गिना जाएगा। तो इस हदीस शरीफ में नबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर ये अपने बच्चों के लिए, अपने माँ बाप के लिए, अपने ख़ुद के किफ़ायत, अपने ख़ुद के खाने पीने के लिए, अपने ख़ुद के अच्छी तरह से इज़्ज़त से रहने के लिए कमाता है, तो ये भी इबादत में गिना जाएगा। तो ये पहले हदीस शरीफ थी। दूसरी हदीस शरीफ बुखारी शरीफ की है, उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमानदार ताजिर, बिजनेसमैन, क़यामत के दिन पैगम्बर पैगम्बरों के ग्रुप में और सालिहीन के यानी इंतहाई नेक लोगों के ग्रुप में और शहीदों के ग्रुप में गिना जाएगा। मतलब जो एक्सट्रीमली ईमानदार जो बिजनेसमैन है, जो एकदम जो चीटिंग नहीं करता, एकदम अच्छे से बिज़नेस करता है, तो उसका स्टेटस इतना हाई रहेगा कि वो क़यामत के दिन पैगम्बरों के ग्रुप में और जो बहुत नेक लोग ग्रुप है और जो बहुत शहीद हुए, तो इनका बहुत हाई ग्रुप है, तो वीआईपी ग्रुप है, इन वीआईपी के ग्रुप में होगा। तो इस ग्रुप के अंदर कोई ज़्यादा नमाज़ पढ़ के नहीं जा सकता उस ग्रुप में, या बहुत बहुत दूसरे कोई काम करके नहीं, ज़्यादा रोज़ा रख के, ज़्यादा हज करके, इस तरह से कोई काम करके नहीं आ सकता। मगर उसने बहुत अच्छी तरह से ईमानदारी से बिज़नेस किया तो वो पैगम्बर के ग्रुप में होगा, वीआईपी ग्रुप में होगा। तो इससे भी हम समझ सकते हैं कि ईमानदारी से जो जो बिज़नेस करता है, मालो दौलत कमाता है, वो एक बहुत बड़ी इबादत है। और आखिरी हदीस शरीफ ऐसी है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई बंदा भीख मांगने से बचने के लिए रोज़ी हासिल करता है और अपने ख़ानदान की किफ़ालत के लिए कमाता है, उनके उनके ज़रूरियात को पूरी करने के लिए कमाता है और अपने पड़ोसी की मदद के लिए के लिए रुपया पैसा जमा करता है, कमाता है, तो क़यामत के दिन उसका चेहरा चौदहवीं के चांद की तरह रोशन होगा। यानी जो इसमें भी वही बात है कि अगर वो अपने अपने और अपने बीवी बच्चों के लिए कमाता है और अपने पड़ोसियों के लिए के मदद के लिए भी कमाता है तो उसका चौदहवीं के चांद की तरह क़यामत के उसका चेहरा रोशन रहेगा। और ऐसा रोशन चेहरा ज़्यादातर नेक लोगों का ही होता है, पैगम्बरों का होगा या वली अल्लाह का होगा या सालिहीन का होगा या शुहदा का होगा। तो अच्छी तरह से बिज़नेस करना, ईमानदारी से बिज़नेस करना का इतना बड़ा रिटर्न है कि इंसान वीआईपी के ग्रुप के अंदर जो रिलीजियसली जो वीआईपी जो कैटेगरी उसमें शामिल हो जाता है। तो हम ये इन तीनों हदीस से ऐसा ऐसा कंक्लूड कर सकते हैं कि हॉनेस्टली earning money, इसमें हॉनेस्टली ऐड होना चाहिए था, honestly earning money is a prayer, ईमानदारी से माल दौलत कमाना एक इबादत है। Earning money is compulsory, पैसा कमाना फ़र्ज़ है। ये सबक हमें एक हदीस शरीफ से मिलता है। हदीस शरीफ जो है तिबरानी कबीर की है, रेफरेंस नंबर है उसका 9751 और यह हदीस शरीफ बेहकी में भी है। हदीस शरीफ के अल्फाज ऐसे हैं कि हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला के फ़र्ज़ अहकामात के बाद, यानी रोज़ा, नमाज, हज, ज़कात के बाद में ये फ़र्ज़ अदा करने के बाद जायज़ तरीके से रुपया कमाना हर शख्स के लिए लाजिम है। यानी हर मोमिन के लिए अपनी ज़रूरियात पूरी करने के लिए और अपने बीवी बच्चों की ज़रूरियात को पूरी करने के लिए पैसा कमाना कमाना उसके लिए फ़र्ज़ है, वो किसी और पे डिपेंडेंट नहीं हो सकता। तो इस हदीस इस हदीस शरीफ से हम समझ सकते हैं कि पैसा कमाना हर मोमिन पे फ़र्ज़ है। और कुरान शरीफ की एक आयत सूरह सूरह जुमा की आयत नंबर दस है, उसके अल्फाज ऐसे हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फिर जब नमाज हो चुके तो अपनी राह लो और खुदा का फ़ज़ल यानी अपनी रोज़ी रोटी तलाश करो और खुदा को बहुत याद करो ताकि निजात पाओ। तो सूरह जुमा की आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नमाज हो चुके तो अपनी राह लो, मतलब ज़मीन पे फैल जाओ और रोज़ी रोटी तलाश करो। मगर जो सूरह मुज़म्मिल में ये दिन की बात है, दोपहर की बात है, मगर रात के और सुबह के लिए अल्लाह ताला के अहकाम नहीं है।
तहज्जुद जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर फ़र्ज़ था। आम मुसलमानों में पाँच टाइम की नमाज़ फ़र्ज़ है, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर छः टाइम की नमाज़ फ़र्ज़ थी, एक तहज्जुद थी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद पढ़ते थे, फ़जर पढ़ते थे और फ़जर में मस्जिद में और बैठे रहते थे सूरज निकलने तक और इबादत करते रहते थे, और सारे सहाबा भी बैठे रहते थे सूरज निकलने तक। उसके बाद में इशराक पढ़ के अपने काम पे, अपने अपने काम से लग जाते थे। तो सवेरे का तो ये मामूल था कि सूरज निकलने तक इबादत करो, तहज्जुद से लेके सूरज निकलने तक। मगर जुमा के लिए ज़ोहर के टाइम पर जो है अल्लाह ताला का हुक्म है कि नमाज़ पढ़ो, निकलो। तो अल्लाह ताला भी चाहता है कि बंदा ज़मीन पे चले फिरे, अपनी रोज़ी खुद कमाए। तो ये इस आयत से भी हम समझ सकते हैं कि अल्लाह ताला भी चाहते हैं कि बंदा रोज़ी रोटी कमाने के लिए निकले, कोशिश करे। और जो ज़कात है, ज़कात जो है वो पांच फ़र्ज़ में से एक है। तो जैसे नमाज़ फ़र्ज़ है वैसे ज़कात भी फ़र्ज़ है। ज़कात अदा करना, अगर जैसा नमाज़ अदा करते हैं वैसा अगर ज़कात भी अदा करना चाहें तो बग़ैर माल कमाए नहीं अदा कर सकते। ज़कात को मैं और थोड़ा ज़्यादा गहराई से आपको एक्सप्लेन करता हूँ। अल आदाब अल मुफरद, ये हज़रत बुखारी की लिखी लिखी हुई किताब है। इसके हदीस नंबर 112 इस तरह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई मुसलमान रात में पेट भर के खाना खाता है और सो जाता है और उसका पड़ोसी जो गरीब है वो भूख, वो रात में भूखा सोता है, उसके पास खाने के लिए कुछ कोई चीज़ नहीं है और भूखा सोता है, तो जो ये पेट भर के खाने वाला जो मुसलमान जो पेट भर के खा के सो रहा है, ये इस्लाम पे चलने वाला नहीं है, यानी मुसलमान नहीं है। यानी हर मुसलमान पर उसके पड़ोसी का ख्याल रखना ज़रूरी है, चाहे उसका पड़ोसी नॉन मुस्लिम हो, वो कभी भी उसका पड़ोसी खाली पेट ना सोए। तो ये इस हदीस में लिखा हुआ है। और कभी कभी क्या होता है, ये तो एक इंडिविजुअल का बात हो गया कि एक मुस्लिम है उसका पड़ोसी, तो वो अपने पड़ोसी को हर कोई जानता है। मगर ऐसा इमेजिन कीजिए कि एक सोसाइटी है जिसमें सब अमीर मुस्लिम रहते हैं और पड़ोस में एक गरीब झोपड़पट्टी है जिसमें सब गरीब रहते हैं। तो जो अमीर सोसाइटी के सारे लोग अमीर हैं, वो रात में खाना पीना खा के पेट भर के सो जाते हैं, मगर झोपड़पट्टी में जो लोग हैं वो गरीब हैं, तो उसमें बहुत सारे लोग पैसा ना होने की वजह से रात में भूखे सोते हैं। तो क्या इस कंडीशन में भी ये हदीस शरीफ लागू होगी? इसमें भी ये लागू होगी। मतलब जो पेट भर के खा के सो गया तो वो अगर गरीब का ख्याल नहीं रखता है तो भी इस्लाम पे चलने वाला नहीं होगा। तो मगर कभी ऐसा होता है कि अमीरों को पता ही नहीं होता है कौन गरीब है, कौन भूखा है, कौन किसके पास पैसा नहीं है। तो अल्लाह ताला ने एक निज़ाम बनाया है ज़कात का कि जितने अमीर हैं उनसे उनकी सेविंग का, अर्निंग का नहीं, सेविंग का two and half percent yearly लो और वो अमीरों से लेके गरीबों में बांट दो। वो कुरान शरीफ के सूरह तौबा की आयत नंबर सिक्सटी में एट उसके यूजेस बताएं, मगर उसमें मेजोरिटी यूजेस यही है कि गरीब के अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर दो कि वो उनका कर्जा उतरे, उनको उनका खाने पीने का अरेंजमेंट हो जाए, तो यही सब उसके अंदर है। तो ये ज़कात जो सिस्टम है वो इसीलिए है कि समाज में कोई गरीब ना रहे।
और ये कुरान के आ, आ, एक चैप्टर नंबर 58 13 में है, अल्लाह ताला ने कहा कि नमाज़ पढ़ो, मगर हमेशा जब भी नमाज़ के लिए कहा उसके कहा, कहा ज़कात दो। तो ऐसा 33 टाइम आया कि जब भी नमाज़ पढ़ने के लिए कहा गया उसके साथ में ज़कात देने के लिए कहा गया। नमाज़ अपने दुनिया आखिरत की कामयाबी के लिए है, मगर अपने साथ में समाज को नहीं भूल सकते। इसके लिए जब भी नमाज़ का हुक्म है वहाँ पर ज़कात का हुक्म है कि समाज में भी कोई मतलब कोई एकदम ख़राब कंडीशन में नहीं रहे, मतलब हर एक खुशहाल रहे। तो ये कंपलसरी है, मतलब जो है कि जो आ, अपने अपने अपनी फ़िक्र के साथ में, अपना अपने आखिरत बनाने के साथ में, अपने जन्नत के हिसाब की फ़िक्र के साथ में सारी दुनिया की फ़िक्र करना है। एक ये मिशकात की हदीस शरीफ ऐसा है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये सारी दुनिया मेरी फैमिली है, इसको जो इसकी जो सबसे ज़्यादा खिदमत करता है वो मेरा सब उतना ज़्यादा महबूब है। तो इस हदीस शरीफ में भी अल्लाह ताला यही फरमाते हैं कि सारी दुनिया के जितने लोग हैं वो मेरी फैमिली है, उनकी जो भी खिदमत करेगा वो मुझे सबसे ज़्यादा प्यारा रहेगा। और बुखारी शरीफ की एक हदीस शरीफ ऐसी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन के माथे से पसीना उसके मरने के वक्त तक टपकते रहता है। मतलब इसका मतलब ऐसा होता है कि जो मोमिन होता है जो आखिरी उम्र तक मेहनत करता है, पैसा कमाता है, और जैसा वो अपने लिए नमाज़ पढ़ता है वैसा एंड ऑफ द लाइफ, ज़िंदगी के आखिर तक वो अपने पैसे से खुद की भी ज़रूरत पूरी करता है, लोगों की ज़रूरत पूरी करते रहता है। तो पैसा कमाना इतना इंपॉर्टेंट है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुंवारा रहना मना है, कुंवारा रहने के लिए मना किया है कि समाज एक हेल्थी समाज सोसाइटी रहना चाहिए, एग्जिस्ट करना चाहिए। और इस चीज़ से मना किया है कि कोई संन्यास ले ले और शहर से निकल के दूर पहाड़ी के अंदर जाके घर बना के रहने, इससे भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना किया है कि एक हेल्थी सोसाइटी होनी चाहिए जहाँ पर लोग एक हेल्थी लाइफ पैटर्न जिए और ख़ुद भी कमाएं, खुद भी खाएं पिएं, खुद भी खुशहाल रहें और लोगों की भी फ़िक्र करें। अगर कोई संन्यास लेके किनारे हो जाता है तो वो समाज की खिदमत नहीं कर सकता है। इसके लिए जो जो बाबा बनने का सिस्टम इस्लाम में अलाउड नहीं है। लोग हो जाते हैं अलग बात है, मगर इस्लाम की तालीम नहीं है। तो ये जो इतना इम्पोर्टेंट है दूसरों की मदद करना कि हमेशा नमाज के साथ में ना दूसरों की मदद के लिए ज़कात देने का हुक्म है। तो इतना इस ये सारी चीज़ों से हम समझ सकते हैं ना कि हम साठ साल की उम्र में रिटायर हो जाएं, काम धंधा छोड़ के किनारे हो जाएं और खैर नमाज़ पढ़ते रहें तो ये फिफ्टी परसेंट खाली जो इबादत होगी। फुल अगर किसी को इबादत करना है तो एंड तक उसको कमाना भी है और लोगों की खिदमत भी करना है। तो इन सारी चीज़ों से भी हम ना पैसा कमाने की अहमियत को समझ सकते हैं।
जैसे मुसलमानों पे ज़कात फ़र्ज़ है, वैसे यहूदियों पे भी ज़कात फ़र्ज़ था। उसका रेफरेंस आप यहाँ पर देख सकते हैं कि तौरात में जो है उनको ज़कात देने का हुक्म का जो है रेफरेंस है। तो जिसे हम ज़कात कहते हैं उसे यहूदी तज़दका कहते हैं, तज़दका। तो ये जो है उनके इनकम का टेन परसेंट होता है। ज़कात हमारे बचत का ढाई परसेंट है, यानी हमने जो कमाया खर्चा करने के बाद में जो पैसा बचा उसका ढाई परसेंट, मगर यहूदियों के लिए उन्होंने जो कमाया उसका दस परसेंट। तो इसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। इतना और किसी कौम के अंदर इत, ये इतना ज़्यादा ज़कात देने का हुक्म नहीं है। और ये आज तक इतना दस परसेंट उनके अर्निंग का देते हैं, उनके इनकम का देते हैं। तो इसका इफ़ेक्ट ऐसा है ना कि आज आप दुनिया में देखें ना, सबसे ज़्यादा अमीर जो है वो यहूदी हैं, सारी इंडस्ट्रीज़ उनके हाथ में है। तो इनके इस एग्ज़ाम्पल से हम हमको एक मोटिवेशन मिलता है कि भाई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक हदीस शरीफ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खा के फरमाया कि सदका देने से माल कम नहीं होता है। तो ये उसका एग्ज़ाम्पल है। यहूदी ज़माने में सबसे ज़्यादा डोनेशन देते हैं और सबसे ज़्यादा अमीर हैं। तो ये उनका एग्ज़ाम्पल हमको मोटिवेट करता है कि हम भी ज़्यादा कमाएं और ज़्यादा ज़कात दें। इम्पोर्टेंस ऑफ मनी, इस ज़माने में माल व दौलत की क्या अहमियत है, इसको समझने के लिए मैं आपके सामने दो हदीस शरीफ और एक सफ़ियान सूरी, हज़रत सफ़ियान सूरी की एक रिवायत है, उसको बयान करता हूँ कि एक पहली हदीस शरीफ इस तरह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन अल्फाज में दुआ मांगते थे कि ए अल्लाह, मैं कुफ्र और मुहताजी से आपकी पनाह मांगता हूँ और कब्र के अज़ाब से मैं आपकी पनाह मांगता हूँ और आपके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। तो ये ये दुआ के अल्फाज है, उर्दू में दुआ के अल्फाज में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन अल्फाज से दुआ मांगा करते थे अल्लाह ताला से। तो जैसे कुफ्र से जहन्नम का अज़ाब होता है और कब्र का अज़ाब होता है, वैसा जो मोहताजी है इससे भी दुनिया के अंदर शदीद ज़हनी और जिस्मानी तकलीफ़ होती है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज़ को समझते थे और इसीलिए आपने जो दुआ पढ़ी कि पूरी उम्मत उसको या, याद रखे, समझे और ये दुआ मांगा करें। तो ये नबी करीम की दुआ थी कि वो आप जो है ना मोहताजी से, फ़क्र फ़ाका से पनाह मांगा, अल्लाह ताला की पनाह मांगा करते हैं। तो ये जो गरीबी होना एक गलत है, जब भी तो नबी करीम जो है इससे इसके लिए इससे पनाह मांगते थे। तो हमको भी इससे समझना चाहिए कि माल दौलत होना बहुत ज़रूरी है और ये जो गरीबी है ये इससे बचना चाहिए, इससे इससे इस नहीं होने के लिए दुआ मांगना चाहिए। दूसरे हदीस शरीफ ऐसी है कि एक ताबईन है, उनका नाम है हज़रत अबू बकर बिन अबी मरियम। वो कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी थे जिनका नाम था मिकदाम बिन मिकदाम बिन मईद काब। उनके पास कई जानवर थे और उनकी कनीज़ उन जानवरों का दूध दोहती थी और बाज़ार में फ़रोख्त करती थी। तो जो दूसरे लोग थे वो इसको बहुत बुरा समझते थे। वो सोचते थे ना कि ये ये दूध हज़रत मिकदाम को अपने रिश्तेदारों में बांट देना चाहिए, गरीबों में ऐसे तकसीम कर देना चाहिए। मगर हज़रत मिकदाम ने कहा कि मेरे लिए अपना माल बेचकर पैसा कमाना कोई बुरी बात नहीं है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक ज़माना आएगा जिसमें सिर्फ माल जिसमें सिर्फ माल से आपका मकसद पूरा होगा। तो ये एक सहाबी के ये अल्फाज हैं कि नबी ने फरमाया कि एक ज़माना आएगा कि सिर्फ माल और दौलत से आपका काम बनेगा। तो आज के ज़माने में भी हम देखें ना कि अगर, अगर हमारे पास पैसा ना हो तो हमारे बहुत सारे काम रुके रहते हैं। तो अगर हम चाहते हैं कि ज़िंदगी के अंदर खुशहाली रहे, आसानी रहे, तो माल और दौलत का कमाना बहुत ज़रूरी है, इस ज़माने में बहुत ज़रूरी है। और तीसरी जो एक सफ़ियान सूरी, हज़रत सफ़ियान सूरी ने ऐसा कहा कि आपने फरमाया कि अब से पहले यानी दौर नबूवत और दौर खिलाफत में माल और दौलत को एक नापसंदीदा चीज़ समझी जाती थी, उसको पसंद नहीं किया जाता था। <clears throat> लेकिन आप फरमाते हैं कि लेकिन हमारे ज़माने में माल मोमिन की ढाल है। अगर ये दरहम व दीनार आज हमारे पास ना हो तो जो बादशाह और उमरा हैं हमको अपना रुमाल बना लें। यानी कि अगर जो मोमिन के पास अगर माल व दौलत नहीं हो तो जो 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 अथॉरिटी वाले लोग हैं, जो बड़े लोग हैं, वो हमको मिसयूज़ करें, हमको एक्सप्लॉइट करें। आज जिस आज जिस शख्स के पास दरहम व दीनार है, यानी जिस जिस इंसान के पास, जिस मोमिन के पास अगर पैसा है तो वो इसको किसी काम में लगाए ताकि नफ़ा बढ़े और माल बढ़े। क्योंकि ये ऐसा दौर है कि अगर आदमी मोहताज हो जाएगा तो सबसे पहले वो अपना दीन बेचेगा। और आखिर में उन्होंने कहा कि हलाल कमाई खर्च करना फजूल खर्ची नहीं है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहताजी से, फ़क़्र फ़ाका से पनाह मांगी थी अल्लाह ताला की। और हज़रत मिकदाम ने कहा कि हुज़ूर ने फरमाया कि एक ज़माना ऐसा आएगा कि बग़ैर माल दौलत के बाद आपका कोई काम नहीं बनेगा। और हज़रत सफ़ियान सूरी का भी, उन्होंने भी वही बात कही। तो ये तीनों रेफरेंस हम समझ सकते हैं ना कि इस ज़माने में मोमिन के पास माल और दौलत का होना बहुत ज़रूरी है। तो ये पैसे की इम्पोर्टेंस है।